अगर आप tata nexon लेने जा रहे हैं तो कुछ दिनों और रुक जाइए, क्योंकि टेस्टिंग के दौरान tata nexon का नया Facelift मॉडल कई जगहों पे स्पाइस आउट होते हुए देखे गए हैं। ये स्क्रीन में आप देख सकते हैं tata nexon का Facelift जो भी टेस्टिंग के दौरान दिखाया गया है। अब इस टेस्टिंग के दौरान इसमें बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो टाटा में अपडेट कर देगी, जैसे नया स्टीयरिंग व्हील आपको मिलेगा, नया इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा, पैडल शिफ्टर यानी डीसीए ऑटोमेटिक मिलेंगे आपको, नया गियर लीवर मिलेगा, यहाँ तक कि एडॉस का फीचर भी आपको इसमें मिलने वाला है। इसमें जो आपको टच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है अब पहले से बड़ा मिलेगा, यानी 10.25 इंच का टच इंफोटेनमेंट मिलेगा। हालांकि टाटा ने अपने सफारी हैरियर को अपडेट किया हुआ है तो वो सारे फीचर भी इसमें मिलेंगे। इसमें एडास का भी फीचर मिलेगा, बड़ा मतलब 10.2 इंच का टच इंफोटेनमेंट, नया स्टीयरिंग व्हील आपको मिलेगा, पैडल शिफ्टर मिलेगा, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा, डिजिटली यहाँ पर नया आपको गियर लीवर मिलेगा। ये कुछ नए फीचर आपको इसमें मिलेंगे। हालांकि अगर ओवरऑल इसकी लुक की बात करें तो इसका लुक कहीं ना कहीं आपको टाटा हैरियर की याद दिलाएगा। इसका फ्रंट प्रोफाइल आपको टाटा हैरियर के जैसे दिखेगा। अगर बात करें रियर प्रोफाइल में तो रियर प्रोफाइल में भी चेंजेज हैं, यानी इस गाड़ी के फ्रंट और रियर फेसिया में बदलाव किए गए हैं। इंटीरियर में भी बहुत सारे बदलाव किए हैं। स्टीयरिंग देख सकते हैं नई तरह से, नए डिजिटली फुल्ली ओडोमीटर इसमें आपको मिलने वाला है। हालांकि अगर बात कर ले इस गाड़ी के लॉन्चिंग की तो अभी कोई एक्सपेक्टेड डेट नहीं आई है, लेकिन संभावना है कि ये दिसंबर 2023 तक या फिर 2024 के स्टार्टिंग मंथ में ये आपको टाटा के सभी शोरूम पे अवेलेबल हो जाएगी। हालांकि स्पाइस आर्ट के दौरान इस गाड़ी को टेस्टिंग के दौरान देखा जा रहा है, तो इसकी पूर्ण संभावना है कि ये जल्द ही मार्केट में टाटा के शोरूम पे अवेलेबल हो जाएंगी। तो आप गेस करिए इसका ओवरऑल लुक किसके जैसा लगा, टाटा पंच और हैरियर जैसा लगता है या फिर इन दोनों का मिक्स कॉम्बो लगता है। लेकिन मुझे तो इस अपडेटेड मॉडल में ना बहुत अच्छा लग रहा है ये देख के कि इसका जो फ्रंट फेस है ना इसे बहुत बदला गया है, जिसकी वजह से ये गाड़ी आपको एकदम हैरियर की फील कराएगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि ये अपग्रेडेड मॉडल आपको कैसा दिख रहा है। नए फीचर जो स्क्रीन पे दिखाए जा रहे हैं, जैसे नया इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, नया gear lever, paddle shifter, automatic digital odometer, 10.2 inch का डिस्प्ले, ये पहले से इम्प्रूव किए गए हैं, जिसकी वजह से ये गाड़ी काफ़ी बेहतर लगती है। ये थी कुछ जानकारी आपको नए nexon facelift 2023 से 24 के बारे में। ये जल्द ही मार्केट में आपको देखने को मिलेगी।